हेलो दोस्तो मैं पारूल एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करती हूँ दुनिया भर में कई यह से लोग है जो अपने अजीबों गरीब कार्णमों की वज़े से चर्चा में रहते हैं यह साही एक सक्स इरान में रहता है अगर कोई आपसे कहे कि एक हपते तक आपको नहाना नहीं है या पानी से दुर रहना है तो यकिनन एबाद आपको ब्यहुदा मजा की लगेगी अगर आप दो दिन या तीन दिन ना नहाए तो आप अच्छा मेसुस नहीं करेंगी स्तरी से बदबुआने लगेगी और पसीना आपको परेशान करने लगेगा लेकिन इरान में एक सक्स रहता है जिसका नाम अमुहाजी है आपको जानकर हिरत होगी लेकिन बता दे कि 85 साल का एक सक्स पीछले 65 सालों से नहाया नहीं है इतना ही नहीं खाने में भी एक सक्स फ्रेश फूड की जगह सड़े गले मास को तवज्जा देता है दरसल नहीं नहाने के पीछे 85 साल के हाजी का अपना तरक है जिसकी वज़े से उन्होंने अपने जिने का तरीका बदल दिया दरसल हाजी को लगता है कि अगर वो नहाएंगे तो बीमार पड़ जाएंगे कई बार कुछ लोगों ने इसे नहलाने की कोशिस भी की लेकिन ये हर बार बज के भाग जाते हैं इसलिए उन्होंने एसी जिनगी चुनी जिसमें गंदगी के अलावा कुछ नहीं है बता दे कि अमुहाजी दक्सिनी इरान के फ्रांस प्रांद के देजगाह में रहते हैं लेकिन ये कब्र में सोता है और इसे ही अपने रहने का निवास समझता है अमुहाजी जमिन में बना एक गड़ो और इटो से बनने ठासों में सोता है हाजी को साफ पानी या ताजा खाना भी पसंद नहीं है वह मरे हुए जानोरों का सड़ा मास खाता है और साधी का मास उसे सबसे ज्यादा पसंद है वह दिन में पांट लीटर पानी पीते है इस काम के लिए भी वह जंग लगे ओलकेन का इस्तमाल करते है अमु हाजी को बाल कटवाना भी पसंद नहीं है इसलिए वो अपने बालों को कटवाने की जग उन्हें जला कर छोटे कर देते हैं वहीं सरदीयों में खुद को एक हेलमेट से गर्म रखने की कोशिस करते हैं जिसका इस्तेमाल कभी यूद के दोरां किया गया था हाजी अपने इस सूरत से अंजान नहीं है वो कार के सीसे में अपना चेहरा देखते हैं लेकिन उसे बदलने की कोशिस नहीं करते अमु हाजी यूवा अवस्था में ऐसे नहीं थे वे तब स्ताफ सफाई से रहा करते थे कहा जाता है कि जिन्गी में आई कुछ भावनात्मक परिसानियों के बाद उन्होंने अपने जीने का तरीका बदल दिया आज वे अपने इस गंद्गी से भरी जिन्गी में बहुत खुस है हाला कि इस कारण से उन्हें दुनिया के सबसे डटिएस्ट इंसान के नाम से भी जाना जाता है आज का वीडियो यहीं पर समप्त करते हैं अगर आप कोई वीडियो पसंद आया है तो लाइक सेर और सब्सक्राइब जरूर से कीजिए फिर मिलेंगे कुछ नए वीडियो के साथ